नमस्कार मित्रों, मैं B R Kumawat RAJASTHAN CLASSES के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम RAJASTHAN GK के मोस्ट इंपोर्टेंट जो अपना टॉपिक रहता है, RAJASTHAN GK का कला और संस्कृति का टॉपिक रहता है। तो दोस्तों आज हम ये मेराथन प्रश्नोत्तरी पढ़ेंगे, 100 प्रश्न पढ़ेंगे कंटिन्यू दोस्तों, ठीक है, नॉन स्टॉप रहेंगे दोस्तों। आप सभी इस प्रश्नोत्तरी को कंप्लीट अवश्य देखना, जो मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है वो इसमें ऐड किया है, जो कि सभी एग्जाम की दृष्टि से है, जो मोस्ट इंपोर्टेंट है। दोस्तों आप डेली सुबह 9 बजे और शाम 9 बजे हमारे चैनल के साथ जरूर लाइव जुड़ा करें, ताकि जो आपका जीके हम कंप्लीट है जो अवश्य करवा देंगे। और दोस्तों RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल प्रेस अवश्य कर दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अपना पहला प्रश्न है, यहाँ पर पहले प्रश्न से शुभारंभ करते हैं। और पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि मेवाड़ के किस महाराणा ने नाथद्वारा में द्वारकाधीश के मंदिर का निर्माण करवाया। तो देखिए यहाँ पर ए ऑप्शन है राज सिंह, बी ऑप्शन है जय सिंह और सी ऑप्शन है आपका माधो सिंह और इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आपका सही आंसर कौन सा होगा? बिल्कुल राज सिंह हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल क्लियर होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर कि राजस्थान में नाथ द्वारा का राजस्थान में नाथ द्वारा का मंदिर महाराणा राज सिंह ने किस रानी की प्रेरणा से बनाया था? देखिए यहाँ पर ऑप्शन रानी कर्मावती, रानी चारुमती, रानी सहल कंवर, रानी प्रभावती। तो साथियों यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? रानी चारुमती, बिल्कुल बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल। चलिए इसकी आपको है जो स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता नहीं रहेगी, आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी दोस्तों। पीडीएफ है जो आपको व्हाट्सएप ग्रुप या फिर टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है, तो वहां पर आप ज्वाइन होके रहे, है ना। चलिए शेखावाटी की स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं? लीजिए बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शेखावाटी की स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं? तो यहाँ पर है जो आपका सही आंसर कौन सा होगा? बिल्कुल शेखावाटी की स्वर्ण नगरी जो है ये नवलगढ़ को कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है राजस्थान का प्रवेश द्वार कहलाता है। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? दोस्तों कला संस्कृति से संबंधित अपने जो है ये मोस्ट इंपोर्टेंट अपन 100 प्रश्नों की मेराथन क्लास, मेराथन प्रश्नोत्तरी पढ़ेंगे, कंप्लीट जरूर देखना, मेरा आप सभी से रिक्वेस्ट है, ठीक है। तो है जो आप अंतिम में लास्ट में जरूर बताना कि आपके 100 में से इस मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न सही होते हैं और आप है जो कितने प्रश्न है जो सही कर पाते हैं, ठीक है, तो अवश्य बताएं। और राजस्थान का प्रवेश द्वार बिल्कुल है जो राइट आंसर आपका हो जाएगा भरतपुर यहाँ पर, तो डी ऑप्शन आपका सही उत्तर है, भरतपुर को राजस्थान का प्रवेश द्वार कहते हैं। तो अगला प्रश्न आता है राजस्थान का शिमला किसे कहते हैं? दोस्तों राजस्थान का शिमला अजमेर, जयपुर, आबू या फिर जैसलमेर को।
वेरी गुड, सी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर आबू है जो सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, जो आबू है जो कहां पर है? सिरोही में है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर है कि राजस्थान में कपिल मुनि का स्थल समझा जाता है। कपिल मुनि का स्थल कहां पर है ये बताइए, आप सभी जवाब देवें। हाँ जी बिल्कुल है, जो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, कोलायत हो जाएगा, है ना। राजस्थान में कपिल मुनि कोलायत जो कि बीकानेर है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है राजस्थान में नहर खां की मीनार कहां पर स्थित है? राजस्थान में नहर खां की मीनार कहां पर स्थित है? और जोधपुर, जैसलमेर, जयपुर और कोटा। और इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कोटा। नहर खां की मीनार कोटा में स्थित है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है आठवां दिसंबर उन्नीस सौ अठहत्तर में ऐतिहासिक व सांस्कृतिक व फारसी शोध संस्थान की स्थापना की गई, जो कि कहां पर की गई? भरतपुर में, टोंक में, कोटा में या जैसलमेर है? जैसलमेर में। तो आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा टोंक में, बिल्कुल है जो टोंक, जो कि बी ऑप्शन जिन्होंने भी चुना बिल्कुल राइट है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। और अगला प्रश्न है सूरज प्रकाश के रचयिता कौन है? ये तो अपने अभी अभी पढ़ा है। और इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सूरज प्रकाश के रचयिता, बिल्कुल सूरज प्रकाश के रणीता, डी ऑप्शन रचयिता जो कर्णीदान थे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न है केसरिया नाथ जी का मेला कहां पर भरता है? केसरिया नाथ जी का मेला कहां पर भरता है? तो ये कहां पर भरता है? बिल्कुल धुलेव में भरता है। तो धुलेव जो कि कहां पर है सभी को पता है ना, उदयपुर में, बिल्कुल उदयपुर में जो धुलेव है। ऋषभ देव का मेला भी यहाँ पर, जिसे ऋषभ देव का मेला भी कहा जाता है। अच्छा दोस्तों अगले प्रश्न को देखें तो ग्यारह प्रश्न आता है, राजस्थान में संप्रदाय तेरह पंथी या किस धर्म से संबंधित है? देखिए कला संस्कृति अपन है जो ये रिवीजन कर रहे हैं सौ मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, जो कि अपनी कला संस्कृति का टॉपिक अपना कल ही पूरा हुआ है, ये आप सभी को बताएं, जो भी लाइव अपने साथ जुड़े रहते हैं उन सभी को पता होना चाहिए। देखिए तो है जो अपन रिवीजन कर रहे हैं उस कला संस्कृति पर, तो देखते हैं आज आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं। तो राइट आंसर आपका यहां पर हो जाएगा जैन धर्म। राजस्थान में संप्रदाय तेरह पंथी है। संप्रदाय की बात करें यह किस धर्म से संबंधित है? ये जैन धर्म से संबंधित है, तेरह पंथी संप्रदाय। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों। बारहवां प्रश्न ये है, राजस्थान में मीराबाई का मंदिर कहां पर स्थित है? राजस्थान में मीराबाई का मंदिर कहां पर स्थित है? चित्तौड़गढ़, उदयपुर, नाथद्वारा या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल चित्तौड़गढ़ ए ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। मीराबाई का मंदिर चित्तौड़गढ़ में स्थित है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। और संस्कृत ग्रंथ पृथ्वीराज विजय, जिसमें अजमेर नगर का विकास भी वर्णित है, ये किसकी रचना है? पृथ्वीराज विजय किसकी रचना है दोस्तों ये बताना है, सभी बताएंगे। नयन चंद्र सूरी, जयानक और चंद्रशेखर या मेरुतंग। राइट आंसर आपका बिल्कुल हो जाएगा जयानक, जो कि कौन सा ऑप्शन होगा? बिल्कुल बी ऑप्शन यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। और चारण भाटों ने प्रमुख रूप से किस रस में लोक कथा, लोकगीत व लोक संगीत का प्रयोग किया? प्रश्नों को सभी ध्यानपूर्वक पढ़े, अपने पास ज्यादा समय नहीं है क्योंकि यह जो 100 प्रश्नों की मेराथन प्रश्नोत्तरी है, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, है ना। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा वीर रस। वीर रस जिन्होंने भी बिल्कुल लिखा है वो बिल्कुल वीर रस टाइप किया, वो सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला प्रश्न है स्क्रीन पर कि बनी ठणी चित्र जिसे भारतीय मोनालिसा कहते हैं किस चित्र शैली से संबंधित? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हर एग्जाम में लगभग संभावित पूछा जाता है और बहुत ही आसान प्रश्न है ये तो है जो आसान बना हुआ प्रश्न है बिल्कुल। यहाँ पर है जो बी ऑप्शन राइट होगा किशनगढ़ शैली से, है ना। चलिए सही आंसर है किशनगढ़ शैली। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और जिसे भारत की मोनालिसा भी कहा जाता है। तो अगला प्रश्न ये है, संगीत राज नामक कृति किस राजपूत शासक की रचना है? संगीत राज नामक कृति ये बताना है और सभी बताएंगे महाराणा प्रताप, कुंभा, बप्पा रावल और महाराजा जय सिंह। तीन तो यहाँ पर महाराणा और राणाओं के और एक डी ऑप्शन है। तो राइट आंसर यहाँ पर आपका कौन सा होगा? बिल्कुल महाराणा कुंभा है जो हो जाएगा राइट आंसर। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। गीदड़ नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र का लोक नृत्य है? गीदड़ नृत्य राजस्थान के किस क्षेत्र का लोक नृत्य? ये क्षेत्रीय लोक नृत्य की श्रेणी में हमने पढ़ा था। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा शेखावाटी का। क्लियर ना? शेखा दोस्तों अपन एडवांस जानकारी यहाँ पर नहीं पढ़ रहे हैं, अपन केवल प्रश्नोत्तरी पढ़ रहे हैं। देखते हैं आपके कितने प्रश्न राइट होते हैं। देखिए एडवांस जानकारी अपन हर रोज पढ़ते हैं, हर एक टॉपिक से पढ़ते हैं, लेकिन आज अपन ये है जो केवल प्रश्नोत्तरी पढ़ रहे। क्लियर? हाँ, राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? दोस्तों सभी जवाब देंगे, राजस्थान में वल्लभ संप्रदाय का प्रमुख धार्मिक स्थल कौन सा है? तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल नाथ द्वारा हो जाएगा आपका डी ऑप्शन सही उत्तर होगा, डी ऑप्शन है ना, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। 19 नंबर, मांड गायन के लिए राजस्थान में कौन प्रसिद्ध है? मांड गायन के लिए राजस्थान में कौन प्रसिद्ध है भाई? जल्दी जवाब देंगे आप सभी। बिल्कुल अल्लाह जिला भाई सही आंसर है सभी का, बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। मांड गायन के लिए राजस्थान में कौन प्रसिद्ध है? अल्लाह जिलाई बाई। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। राधा राग कल्पद्रुम के रचयिता, ये साहित्य जो है इसके, इस साहित्य के रचयिता कौन है? राधा कृष्णन और कृष्णानंद व्यास या हमीर महाराणा कुंभा। राइट आंसर बिल्कुल आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। कौन सा? बी ऑप्शन कृष्णानंद व्यास है जो हो जाएंगे इसके रचयिता। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं साथियों, और अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल कौन सा है? कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल है। सभी टाइप करेंगे, फटाफट से टाइप करेंगे, और जो भी लाइव जुड़े हुए हैं, कपड़े पर चित्रित चित्रकला का मुख्य स्थल है जो जयपुर, जोधपुर, भीलवाड़ा या शाहपुरा। तो राइट आंसर बिल्कुल डी ऑप्शन होगा यहाँ पर। कपड़े पर चित्रित जो चित्रकला है वो शाहपुरा है। दोस्तों अपन एडवांस जानकारी के साथ काफी पढ़ चुके हैं, बहुत ज्यादा पढ़ चुके हैं, तो आपने, आप कोई पहली बार है चैनल पर तो आप वीडियोस को जो पहले से अपलोडेड है। अच्छा, सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली और पटों की हवेली ये कहां पर स्थित है?
बीकानेर में, झुंझुनू में, अजमेर में या जैसलमेर में? सभी का सही आंसर होना चाहिए यहाँ पर जैसलमेर में होगा, है ना। सालम सिंह की हवेली, नथमल की हवेली, पटो की हवेली, अपन हवेलियों के बारे में पढ़ चुके हैं, तो आप में से किसी ने वीडियो नहीं देखी तो अवश्य देखिएगा। अच्छा, अगले प्रश्न को देखते हैं। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? बिल्कुल बहुत ही आसान प्रश्न है। पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है? बिल्कुल ए ऑप्शन सभी का सही आंसर है, जिन्होंने भी चंद बरदई चुना। दोस्तों आज ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है और आसान भी है, कठिन भी है, तो आप अपना देखिए जांच करके आप अपना अवश्य बताएं आपके कितने गलत हो रहे हैं, ये काउंट कीजिए और बाद में देख लेंगे कि कितने आपके सही है, वो सही होके होंगे वो आपको बताने हैं लिख के, ठीक है, कमेंट सेक्शन में। तो अवश्य बताएंगे जो भी मेरे साथ हर रोज लाइव जुड़ते हैं। हाँ, तो ब्रह्मा जी का एकमात्र मंदिर कौन सी झील के पास है? बड़ा आसान प्रश्न है, बहुत ही आसान। ए ऑप्शन है पुष्कर, बी ऑप्शन है कोलायत, आना सागर, फतेह सागर। बिल्कुल है जो आपका ए ऑप्शन सही आंसर हो जाएगा। पुष्कर में एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर है जो कि इस झील के पास है। चलिए अगले प्रश्न को देखें तो राजस्थान का सिंह द्वार किसे कहा जाता है? राजस्थान का सिंह द्वार किसे कहा जाता है? जी हाँ, जोधपुर को, जयपुर को, जैसलमेर को या अलवर को? वेरी गुड, डी ऑप्शन हो जाएगा। राजस्थान का सिंह द्वार अलवर को कहा जाता है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल सभी का सही आंसर है। गोगामेड़ी प्रसिद्ध पशु मेला कहां पर भरता है? देखिए दोस्तों बड़ा आसान प्रश्न है, गोगामेड़ी प्रसिद्ध पशु मेला कहां पर भरता है? तो राइट आंसर आपका सभी इसका कौन सा होगा? बिल्कुल हनुमानगढ़ हो जाएगा, है ना, हनुमानगढ़ होगा, बिल्कुल राइट है आपका। चलिए बी ऑप्शन। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है वंश भास्कर की रचना किसने की? सभी जवाब देंगे जो भी लाइव जुड़े हुए हैं। वंश भास्कर की रचना किसने की? माधोदास चरण ने, महाकवि बिहारी ने, सूर्यमल मिश्रण ने या नाकोड़ा जी ने? नाकोड़ा में ये ऑप्शन यहाँ पर गलत है, लेकिन यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। जो भी ऑप्शन है बिल्कुल आपका सही है। सूर्यमल मिश्रण ने वंश भास्कर की है जो रचना की। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। सूर्यमल मिश्रण ने और किसकी रचना की? वीर सतसई की भी की थी, है ना, वो भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा अगले प्रश्न को देखें, काठ का रेन बसेरा महल राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सभी बताएंगे यहाँ पर। झालावाड़, उदयपुर, जोधपुर या बीकानेर? बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर आपका ए ऑप्शन होगा, झालावाड़, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर, किस लोक नृत्य में वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं किया जाता? कौन सा लोक नृत्य है जिसमें वाद्य यंत्र का बिल्कुल प्रयोग नहीं किया जाता? तो गौरी होगा, वालर होगा, डांडिया होगा या चरी होगा? वेरी गुड, बी ऑप्शन होगा यहाँ पर, वालर नृत्य हो जाएगा। बिल्कुल जिन्होंने भी वालर नृत्य चुना है बिल्कुल राइट है। दोस्तों आपको फटाफट से आंसर देने हैं ना, फटाफट आंसर देने आपको, ताकि जो अपन जल्दी से इस क्विज को कंप्लीट करेंगे। पिचवाई पेंटिंग का संबंध किस चित्रकला शैली से है? फटाफट से आंसर देंगे। आ, मेवाड़, किशनगढ़, अलवर या नाथद्वारा? तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा होगा? बिल्कुल नाथद्वारा हो जाएगा। डी ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा, नाथद्वारा, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे। अगला प्रश्न है भरतहरि बाबा का मेला। भरतहरि यहाँ पर भर्तृहरि भर्तृहरि बाबा का मेला राजस्थान के किस जिले में भरता है? जैसे कि अलवर, जालोर, बीकानेर या जैसलमेर। इनमें से ऑप्शन में से आपको चूज करना है कौन सा होगा। बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, अलवर होगा आपका सही उत्तर, बिल्कुल राइट है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न आता है, विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला राजस्थान में कहां पर भरता है? विश्व का एकमात्र वृक्ष मेला जो राजस्थान में कहां पर भरता है? रामदेवरा में, खेजड़ली में, बांसवाड़ा में या घाटोल में? और यहाँ पर राइट आंसर सभी बताएंगे कौन सा होगा, जो भी लाइव जुड़े हुए हैं मेरे सभी साथी भाई, बिल्कुल यहाँ पर बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। जिन्होंने भी खेजड़ली चुना बिल्कुल सही उत्तर है, जो कि खेजड़ली कहां पर है? जोधपुर में, सभी का सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है, जयपुर के प्रसिद्ध जवाहर कला केंद्र का वास्तुकार कौन था? देखिए जयपुर में प्रसिद्ध जवाहर कला केंद्र है, लेकिन इसके वास्तुकार कौन हुए थे? देखिए मनीषा भटनागर, नेकचंद, चार्ल्स प्रिंस या चार्ल्स कोरिया। राइट आंसर कौन सा होगा यहां पर? बिल्कुल हो जाएगा यहां पर आपका डी ऑप्शन चार्ल्स कोरिया है जो सही उत्तर होगा, चार्ल्स कोरिया। क्लियर। चलिए अगले प्रश्न को की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न बड़ा आसान प्रश्न है, मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं भाई साहब? देखिए जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर और बीकानेर। राइट आंसर कौन सा होगा यहाँ पर? जो मरुस्थल का प्रवेश द्वार बिल्कुल जोधपुर को कहते हैं, तो आपका सही उत्तर है सभी का जोधपुर, बिल्कुल सभी भाइयों और बहनों का सही उत्तर है बी ऑप्शन। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे अपन और ये प्रश्न आता है 35 नंबर, जाम्भोजी द्वारा प्रवर्तित विश्नोई समाज के अनुयायियों को कितने नियमों का पालन करना जरूरी है, जरूरी बताया है। दोस्तों कला संस्कृति अपन कंप्लीट पढ़ चुके हैं, आप में से कोई नए हैं तो कला संस्कृति की जो प्लेलिस्ट बन रखी है आज तक, जो बीएसटीसी के नाम से जो या पीटीटी के नाम से इस प्रकार प्लेलिस्ट जो बन रखी है RAJASTHAN GK की संपूर्ण थ्योरी के रूप में और प्रश्नोत्तरी के रूप में, दोनों को आप अवश्य देखिए यदि कला और संस्कृति आपकी क्लियर करनी है तो, है ना। चलिए तो 35 का सही जवाब आपका बिल्कुल है जो हो जाएगा यहाँ पर 29, जिन्होंने भी ए ऑप्शन चुना बिल्कुल राइट उत्तर होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे, दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र राजस्थान में कहां पर स्थित है? दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र राजस्थान में कहां पर स्थित है? जैसे कि टोंक, नसीराबाद, गलियाकोट या अजमेर। बिल्कुल गलियाकोट हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाता है। अगले प्रश्न को देखेंगे और अगला प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर, आदिवासियों का कुंभ किस मेले को कहा जाता है? साथियों सही जवाब कौन सा होगा? घोटिया अंबा का मेला, गौतमेश्वर का मेला या सीताबाड़ी का मेला या बेणेश्वर का मेला। यहाँ पर ये बेणेश्वर है न कि वेणेश्वर है। बेणेश्वर का मेला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल। सहरिया का जो मेला है ये सीताबाड़ी का मेला है, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे अपन।
अगला प्रश्न है स्क्रीन पर, हाथी उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? दोस्तों ये क्विज है ना, ये प्रश्नोत्तरी आपको मिल जाएगी 100 नंबर के, जो 100 प्रश्नों की प्रश्नोत्तरी है ना, ये ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी एक दिन बाद में, ये थोड़ी एडिट वगैरह करके आप सभी को है जो प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। चलिए इसका आंसर देंगे, हाथी उत्सव का आयोजन कहाँ किया जाता है? बिल्कुल हाथी उत्सव का आयोजन अपन ने ट्रिक से पढ़ा था, बिल्कुल जयपुर में किया जाता है। बड़े आसान ट्रिक से पढ़े थे अपन ने, जो कि पर्यटन विभाग के जो मेले हैं, है ना, तो सी ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा यहाँ पर। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे, राजस्थान अभिलेखागार का मुख्यालय कहां पर स्थित है? राजस्थान के अभिलेखागार का मुख्यालय कहां पर स्थित है? राइट आंसर कौन सा होगा सभी बताएंगे। जयपुर में, अजमेर में, कोटा में या बीकानेर में? बिल्कुल बीकानेर हो जाएगा। डी ऑप्शन सभी का सही आंसर है। बीएसटीसी एग्जाम पिछले एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे, राज राजपूताना का अबुल फजल किसे कहा जाता है? तो राजपूताना का अबुल अबुल फजल सूर्यमल मिश्रण को, वीरवाण को, वीरभाण को या मुहणोत नैणसी को या रामकरण आसोपा को। साथियों ये अपने कल ही तो पढ़ा था और राइट आंसर आपका बिल्कुल है जो सी ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, मुहणोत नैणसी को कहा जाता है, ठीक है। चलिए मारवाड़ी परगनारी विगत है जो जिस जिसने जो लिखा था उन्होंने इन्होंने लिखा था मुहणोत नैणसी ने। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, सुनहरी कोठी कहां पर स्थित है? सुनहरी कोठी कहां पर स्थित है? टोंक में, भीलवाड़ा में, पाली में या नागौर में? साथियों सभी जवाब देंगे यहाँ पर, बड़ा आसान प्रश्न है और बिल्कुल ए ऑप्शन सही होगा, जिन्होंने भी टोंक चुना है बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे और प्रसिद्ध लोकगीत लांगुरिया किस लोक देवी से संबंधित है? साथियों आज 100 प्रश्न है और सभी के आंसर देने और सभी में आप लास्ट तक बने रहना, कितने प्रश्न सही होते हैं देखते हैं। प्रसिद्ध लोकगीत लांगुरिया किस लोक देवी से संबंधित है? और बिल्कुल बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, कैला देवी, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर बड़ा आसान प्रश्न है, बहुत आसान प्रश्न है कि राजस्थान का रूणिचा मेला संपूर्ण समाज के लिए किस प्रकार योगदान देता है? जैसे निरंतर ईश्वर स्मरण, ईश्वर स्मरण द्वारा या सांप्रदायिक सद्भाव द्वारा या सत्य बोलने के शिक्षण के द्वारा या पवित्र जीवन द्वारा। तो यहाँ पर बिल्कुल क्लियर सा आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, सांप्रदायिक सद्भाव द्वारा, बिल्कुल आप सभी का सही आंसर है। भारत की मोनालिसा किसे कहते हैं? ये अपने अभी पढ़ा, मीराबाई को, रजिया सुल्तान को, बनीठनी को या रानी पद्मिनी को। बिल्कुल सभी का सही आंसर होना चाहिए यहाँ पर सी ऑप्शन जिन्होंने भी चुना बिल्कुल राइट है, ठीक है। यहाँ पर बनी ठनी आपका सही उत्तर हो जाएगा जो कि किशनगढ़ शैली से संबंधित है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न आता है 45 नंबर, विश्व की पहियों पर रखी सबसे बड़ी तोप जयबाण किस किले में रखी गई है? दोस्तों किलों से संबंधित अपने कोई अभी तक प्रश्नोत्तरी या लाइव क्लास नहीं पढ़ी है, वो अपन है जो इतिहास पढ़ रहे हैं, फिलहाल इतिहास अभी शुरू हुआ है, इतिहास पढ़ने के बाद अपन दुर्ग भी पढ़ेंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर नाहरगढ़, मेहरानगढ़, जयगढ़ या तारागढ़, कौन सा होगा सही उत्तर? हाँ 45 का सभी बताएंगे।
बिल्कुल जयगढ़ है जो सही उत्तर हो जाएगा आपका। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे, सी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर। अगले प्रश्न को देखते हैं और तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता के भोपों द्वारा किया जाता है? जैसे कि तेजाजी, रामदेव जी, देवनारायण जी या पाबू जी। राइट आंसर आपका बिल्कुल होना चाहिए यहाँ पर बी ऑप्शन, बिल्कुल रामदेव जी है जो सही उत्तर हो जाएगा, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे अपन और अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, प्रसिद्ध गुलाबो है। प्रसिद्ध गुलाबो जो है ये क्या है? मांड गायिका है या मरु कोकिला या कालबेलिया नृत्य की नृत्यांगना है या अ और ब दोनों है? तो साथियों सभी का सही आंसर होना चाहिए बिल्कुल कालबेलिया नृत्य की नृत्यांगना जो है गुलाबो है, सी ऑप्शन है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, बादशाह का मेला कहां पर भरा जाता है? बड़ा आसान सा प्रश्न है, ये सभी अपन पढ़ चुके हैं पहले भी, प्रश्नोत्तरी के माध्यम से भी और थ्योरी के माध्यम से। बिल्कुल है जो ब्यावर आपका सही उत्तर होगा। बादशाह का मेला कहां पर? ब्यावर में, जो कि अजमेर में है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे और अगला प्रश्न है, होली के अवसर पर किए जाने वाले प्रमुख राजस्थानी नृत्य कौन से? होली के अवसर पर किए जाने वाले प्रमुख राजस्थानी लोक नृत्य, नृत्य जो है गैर गौरी, गरबा घूमर या नेजा गैर या घूमर नेजा। तो राइट आंसर आपका यहाँ पर होना चाहिए नेजा गैर, नेजा और गैर होगा सही उत्तर, ठीक है, सी ऑप्शन। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, जो है पचासवां प्रश्न है आपकी स्क्रीन का, चौहानों की कुल देवी जो है कौन है? चौहानों की कुल देवी देखिए स्वांग्या माता है, शीला देवी माता है, करणी माता है या जीर्ण माता है? राइट आंसर बिल्कुल आपका डी ऑप्शन होगा, जीर्ण माता हो जाएगा सही उत्तर, है ना। चौहानों की कुलदेवी जीर्ण माता है। और ये जो है कौन है? करणी माता आप सभी को बताना है, बीकानेर के, बीकानेर की जो क्या है सभी को बताना है, आराध्य देवी है। चलिए जीर्ण माता चौहानों की कुल देवी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न जो है इक्यावन नंबर पे, संगीत राज, संगीत मीमांसा और चूड़ प्रबंध नामक संगीत ग्रंथ किसने लिखे? और सभी आंसर देंगे यहाँ पर प्रताप सिंह, जयानक भट्ट, कुंभा और सोमदेव। सही उत्तर आपका जो हो जाएगा बिल्कुल कुंभा हो जाएगा, राणा महाराणा कुंभा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहां पर स्थित है? नाथ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है जो कहां पर स्थित है? सभी जवाब देंगे यहाँ पर, है ना। चलिए प्रमुख पीठ जो है चित्तौड़गढ़, जयपुर, बीकानेर या जोधपुर। बिल्कुल जोधपुर हो जाएगा यहाँ पर आपका सही उत्तर, डी ऑप्शन बिल्कुल जिन्होंने भी चुना है। अगला प्रश्न है, बोरुंदा लोक कला संस्थान कहां पर स्थित है? उदयपुर में, जोधपुर में, जयपुर में या जैसलमेर में?
बिल्कुल बोरुंदा लोक कला संस्थान है जो बिल्कुल जोधपुर में स्थित है, बी ऑप्शन है जो आपका राइट उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को अपन देखें तो ये आता है कान्हड़दे प्रबंध जो है ये किसकी रचना है? कान्हड़दे प्रबंध किसकी रचना है? नयन चंद्र चूरी, चंद्रशेखर या चंदबरदाई या पद्मनाभ। यहाँ पर राइट आंसर बिल्कुल आप, आप सभी का होना चाहिए डी ऑप्शन है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है महावीर जी किस धर्म के लिए प्रसिद्ध है? महावीर जी किस धर्म के लिए प्रसिद्ध है? जो बिल्कुल यहाँ पर ईसाई धर्म या बौद्ध धर्म, सिख संप्रदाय या धर्म या जैन धर्म। तो साथियों यहाँ पर आपका डी ऑप्शन होगा, जैन धर्म से संबंधित है महावीर जी। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे। कौन सा युग्म सुमेलित है? कौन सा युग्म दोस्तों सुमेलित है? जैसे हाड़ौती बीकानेर, देखिए ढूंढाड़ी जयपुर, मेवाती उदयपुर या बागड़ी धौलपुर। तो दोस्तों यहाँ पर क्या पूछा है आपको, युग्म सुमेलित कौन सा है? बिल्कुल आप सभी का सही आंसर यहाँ पर बी ऑप्शन होना चाहिए। सुमेलित युग्म जो है ढूंढाड़ी जयपुर ये बाकी सुमेलित नहीं है, जो कि हाड़ौती बीकानेर नहीं है, कोटा बूंदी जो वो क्षेत्र है, मेवाती ये नहीं है, भरतपुर अलवर है ना। तो यहाँ पर है जो आपका राइट आंसर बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखें तो ये आता है बातारी फुलवारी किसकी रचना है? बातारी फुलवारी की रचना जो है इसकी रचना किसने की थी? सूर्यमल मिश्र ने, मेघराज मुकुल ने या विजयदान देथा ने या कन्हैयालाल सेठिया ने? तो आपका राइट आंसर विजयदान देथा हो जाएगा, सी ऑप्शन। इन्होंने जो बातारी फुलवारी की रचना की, इनकी कृति ये है। बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? लो जी, बम नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? बहुत ही आसान प्रश्न है, अपन ने कई बार पढ़ा, इसे ट्रिक से भी पढ़ा था अपन ने, है ना। तो मेवाड़ का, मारवाड़ का, मेवात का या शेखावाटी का? राइट आंसर बिल्कुल है जो आप सभी का सही आंसर होना चाहिए, मेवात का हो जाएगा बिल्कुल ए ऑप्शन। ठीक है, मेवात सही उत्तर होगा, मेवात का जो कि भरतपुर और अलवर का मुख्य है। चलिए अगले प्रश्न को देखें तो यह आता है उनसाठ नंबर प्रश्न की किस स्थान के देवता को शादी विवाह पर पोस्ट कार्ड भेजकर आमंत्रित करने की परंपरा राजस्थान में प्रचलित है? पूरे में नहीं है लेकिन कहीं कहीं पर है। तो यहाँ पर राइट आंसर देखो कौन सा होता है, ए ऑप्शन है आना सागर के बजरंग बली या नाथ द्वारा, नाथ द्वारा के श्रीनाथ जी या जयपुर के गोविंद जी या रणथंभौर के गणेश जी, त्रिनेत्र गणेश जी। तो बिल्कुल है जो यहाँ पर डी ऑप्शन होगा आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। रणथंभौर के गणेश जी को यहाँ पर है जो ये पत्र भेजा जाता है वैवाहिक। अच्छा दोस्तों अगले प्रश्न को अपन देखें तो ये प्रश्न आता है आपकी स्क्रीन पर कि राजस्थान में त्योहारों का प्रारंभ और अंत क्रमशः किन त्योहारों से माना जाता है? देखिए राजस्थान में त्योहारों का आरंभ कब से माना जाता है और अंत कब से माना जाता है? गणगौर तीज या तीज गणगौर या दीपावली तीज या हरियाली अमावस और गणगौर।
राइट आंसर आपका कौन सा होगा? तीज, तीज और गणगौर। देखिए तीज को माना जाता है शुरुआत, प्रारंभ, और अंत माना जाता है गणगौर को, तो बी ऑप्शन राइट होगा आपका यहाँ पर। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखें तो ये प्रश्न आता है राजस्थान का राज्य पुष्प किसे घोषित किया गया? दोस्तों बहुत आसान प्रश्न है, सभी बताएंगे यहाँ पर बिल्कुल। हाँ, तो कमल, गुलाब, कनेर या रोहिड़ा। बिल्कुल डी ऑप्शन राइट आंसर होगा रोहिड़ा। ठीक है, बिल्कुल। देखते हैं आज कितने प्रश्न आप सभी सही कर पाते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही आसान प्रश्न भी है। आसान हमें क्यों लग रहे हैं? क्योंकि अपन ने जो काफी बार रिवीजन के रूप में भी अपन ने जो काफी बार इसे पढ़ा है, मतलब एक क्विज को, थ्योरी क्लास को, फिर प्रश्नोत्तरी को इस बहुत बार पढ़ा है, इसलिए जो अपने जो ये कठिन नहीं लग रहे ना। अग्नि नृत्य किस संप्रदाय से संबंधित है? देखिए बताना है आपको, नाथपंथी, विश्नोई, जसनाती या तेरापंथी। राइट आंसर बिल्कुल हो जाएगा सी ऑप्शन, जसनाती संप्रदाय से। ठीक है, सभी फटाफट से आंसर देंगे यहां पर। सागड़ी प्रथा का अर्थ क्या है? सागड़ी प्रथा का क्या अर्थ है? देखिए घुड़सवार, पटवारी, कृषक या बंधुआ मजदूर, सभी बताएंगे। सागड़ी प्रथा का क्या अर्थ है? घुड़सवार होगा, पटवारी, कृषक या बंधुआ मजदूर। बिल्कुल सागड़ी प्रथा जो है ये बंधुआ मजदूर का, ये जो इस प्रकार की प्रथा थी सागड़ी प्रथा कहलाई, जो कि बंधुआ मजदूर के नाम से जानी गई। राजस्थान में ऊंट के बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? दोस्तों सभी जवाब देंगे। राजस्थान में ऊंट के बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? गोगा जी, तेजा जी और पाबू जी और केसरिया कुंवर जी। सभी सही जवाब देंगे और बिल्कुल सी ऑप्शन हो जाएगा, पाबू जी को पूजा जाता है और प्लेग रक्षक देवता भी पाबू जी ही है। राजस्थान में ऊंट के बीमार होने पर भी पाबू जी की पूजा की जाती है। अच्छा, तो अगले प्रश्न को देखें तो यह आता है 65, पशु पक्षियों को महत्व देने वाले स्कूल ऑफ पेंटिंग का नाम क्या है? मतलब कि कौन सी शैली में, चित्रकला शैली में पशु पक्षियों को महत्व दिया गया और पशु पक्षियों की शैली भी कहा गया उसे। तो very good, A option right answer हो जाएगा बूंदी शैली। ये अपन अभी ही पढ़ते आ रहे हैं, दो चार दिन पहले पढ़ा इसे अपन ने। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे। मीराबाई का जन्म स्थान कौन सा है? मीराबाई का जन्म स्थान कुड़की है या खारवा है या बीकानेर है या जैसलमेर है? तो साथियों यहाँ पर सभी का सही आंसर है कुड़की, बिल्कुल है जो जिन्होंने भी ए ऑप्शन सुना बिल्कुल राइट है, कुड़की है जो मीराबाई का जन्म स्थान है। क्लियर। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। और संस्कृत काव्य शिशुपाल वधम की रचना करने वाले महाकवि माघ का जन्म कहां पर हुआ? महाकवि माघ राजस्थान का, जिसे कालिदास भी कहा जाता है, और इनका जन्म है शिवगंज, चाणोद या भीनमाल या बीकानेर।
Very good, C option right answer हो जाएगा, भीनमाल में हुआ। और इन्हें जो राजस्थान का कालिदास भी कहा जाता है महाकवि माघ को, जिन्होंने शिशुपाल वधम की रचना की थी। ठीक है, राजस्थान में कन्या कब कन्या वध अवैध घोषित किया गया? साथियों सभी जवाब देंगे, ये अभी के प्रश्न सभी है जो पहचान वाले प्रश्न है ना अपने। राजस्थान में कब कन्यावध अवैध घोषित किया? 1835 ईस्वी में, 1834 ईस्वी में या 1836 ईस्वी में, 1837 ईस्वी में। तो राइट आंसर आपका बी ऑप्शन होगा, 1834 ईस्वी में हुआ। ठीक है, अपन एडवांस जानकारी यहां पर नहीं देखेंगे क्योंकि अपन ने पहले भी काफी देख ली है। किस राज्य ने कन्यावध सर्वप्रथम अवैध घोषित किया? लो जी, कन्यावध सर्वप्रथम कहां पर घोषित किया ये बताना है, मतलब अवैध घोषित किया ये बताएंगे आप सभी। कोटा, जयपुर, बीकानेर या जोधपुर? बिल्कुल बी ऑप्शन होगा राइट आंसर आपका, कोटा हो जाएगा सही उत्तर। सत्तर नंबर प्रश्न है स्क्रीन पर कि मुसलमान किसे रामसा पीर के रूप में मानते हैं? मुसलमान किसे रामसा पीर के रूप में मानते हैं और पूजा अर्चना भी करते हैं? तो गोगा जी होगा, हड़बू जी होगा या रामदेव जी होगा या उक्त सभी होगा? क्लियर साहब, बहुत आसान सा प्रश्न है और सभी जवाब देंगे यहाँ पर। सी ऑप्शन आपका राइट उत्तर होगा, रामदेव जी है जो सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है ना, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। और अगला प्रश्न है, तेजा जी का मेला किस स्थान पर भरता है? यहाँ पर देखिए, परबतसर नागौर में, सोजत पाली में या अलवर में या देशनोक बीकानेर में। तो दोस्तों आप सभी को बताए ना, देशनोक बीकानेर में करणी माता का मेला भरता है। तो यहाँ पर है जो बाकी नहीं होगा, बिल्कुल है जो ए ऑप्शन हो जाएगा आपका सही उत्तर। परबतसर नागौर आप सभी का सही उत्तर है। आज है ना सभी देखते हैं कितने प्रश्न राइट करते हैं और मैं आपको काफी बार बता चुका हूं। और लास्ट में आप सभी अवश्य बताएं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तेजाजी के जन्म स्थल का नाम बताना है, खरनाल, रेवासा, जैसलमेर या रामदेवरा। साथियों खरनाल, रेवासा, जैसलमेर या रामदेवरा। यदि आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन नागौर के दे दिया जाए तो आप वहां पर क्या करेंगे, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और ए ऑप्शन राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर बिल्कुल खरनाल, खरनाल है जो बिल्कुल सभी का सही उत्तर है खरनाल। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। करणी माता का मेला निम्न में से किस स्थान पर भरता है? लो जी, अलवर, पाली, जैसलमेर या देशनोक के जो कि बीकानेर में है। बहुत आसान, बिल्कुल डी ऑप्शन राइट आंसर होगा आपका, डी ऑप्शन देशनोक करणी माता का मेला भरता है और वहां पर इनका भव्य मंदिर भी है। लो जी, जीण माता का मेला किस स्थान पर भरता है? दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? आप सभी जो भी जवाब दे रहे हैं ना, आप सभी है जो स्टार से जुड़े हुए हैं मेरे साथ, कला संस्कृति तो आप सभी ने मेरे साथ पढ़ी ही होगी है ना, तो आप सभी जवाब देने के बिल्कुल है जो योग्य है, आप सभी जवाब देंगे। और जीण माता का मेला किस स्थान पर भरता है? बिल्कुल राइट आंसर होगा आपका, बिल्कुल रेवासा हो जाएगा।
जो कि कहां पर है? सीकर में ना, सभी को पता होना चाहिए। मात्र मुंडालिनी का मेला किस स्थान पर भरता है? लो जी, मात्र मुंडालिनी का मेला यहां पर मात्र है, ये मात्र मुंडालिनी का मेला कहां पर भरता है ये बताना है और सभी बताएंगे आप लोग। और बिल्कुल राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, रासमी होगा सही उत्तर, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे। और अगला प्रश्न आता है छिहत्तर नंबर पे, मरु महोत्सव का आयोजन कहां पर आयोजित होता है? जैसे कि बीकानेर, जैसलमेर, उदयपुर या जोधपुर। राइट आंसर कौन सा होगा? जिन्हें भी बताएं सभी जवाब देंगे और आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा जैसलमेर, है ना, जैसलमेर हो जाएगा। मरु महोत्सव का आयोजन जैसलमेर में किया जाता है, जहां पर मूमल प्रतियोगिता भी आयोजित की जाती है यहां पर, है ना। चलिए अगला प्रश्न, थार समारोह का आयोजन स्थल कौन सा है? और उदयपुर है ऑप्शन, जोधपुर ऑप्शन है, जैसलमेर ऑप्शन है और बाड़मेर ऑप्शन है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा आपका। थार जो है समारोह ये कहां पर? ये बाड़मेर में आयोजित होता है। अच्छा अगले प्रश्न को देखें तो मेवाड़ समारोह कहां पर आयोजित होता है? लीजिए बड़ा आसान प्रश्न है, उदयपुर में, नागौर में, पाली में या जोधपुर में? तो आप सभी का सही उत्तर होना चाहिए ए ऑप्शन, है ना, बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा सही उत्तर, उदयपुर। उदयपुर में मेवाड़ समारोह का आयोजन किया जाता है। तो थार समारोह का आयोजन कहां पर किया जाता है? बाड़मेर में किया जाता है। तो दोस्तों अगला प्रश्न आता है, गलियाकोट का उर्स किस जगह होता है? गलियाकोट का उर्स किस जगह होता है? जैसे जोधपुर, डूंगरपुर, नागौर या जैसलमेर, जहां पर दाऊदी बोहरा संप्रदाय की मुख्य पीठ है। और यहां पर राइट आंसर आपका कौन सा होगा? गलियाकोट का उर्स, बिल्कुल है जो सही आंसर है बी ऑप्शन, बिल्कुल बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। डूंगरपुर में गलियाकोट का उर्स भरा जाता है। लो जी, बाण गंगा का मेला किस स्थान पर भरा जाता है? बाण गंगा का मेला, लो जी, जोधपुर, नागौर, बैराट या जैसलमेर। बहुत आसान प्रश्न है, जोधपुर, नागौर, बैराट और जैसलमेर। और बिल्कुल है जो सी ऑप्शन, ये अपने सुबह भी पढ़ा था, अपनी है जो सभ्यताएं अपने पढ़ी थी उस समय भी ये अपने पढ़ा था, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, कोलायत मेले का सबसे अधिक आकर्षण क्या है यहाँ का? कोलायत मेले का जो आकर्षण है वो क्या है यहाँ का? देखिए, बाल नृत्य, दीपदान, पुष्पदान या साधु नृत्य। तो दोस्तों कोलायत मेले का यदि आपने आज से पहले इस प्रश्न को नहीं देखा है तो दीपदान है जो कोलायत मेले का आकर्षण बिंदु है, आकर्षण केंद्र है, ठीक है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, गधों के मेले के लिए प्रसिद्ध है, गधों के मेले के लिए प्रसिद्ध कौन है? बामनवास, जटियावास, खंडेलावास या लूणियावास। ये अपन ने पढ़ा था दोस्तों, मेलों के लिए, मेले जब पढ़े थे उस समय पढ़ा था।
बिल्कुल लूणियावास हो जाएगा आपका सभी का सही आंसर, जिन्होंने भी चुना बिल्कुल लूणियावास होगा, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, रानी सती का मेला कहाँ लगता है? दोस्तों रानी सती का मेला कहां पर लगता है? बीकानेर, चित्तौड़गढ़, जोधपुर या झुंझुनू। ऑप्शन चारों आपके समक्ष है और डी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा झुंझुनू। वैसे कहा जाता है कहीं कहीं पर उल्लेख जो है कि ये मेला अब बंद करवा दिया गया है राज्य सरकार द्वारा, बट जो देखते हैं ऐसा प्रश्न आगे पूछा जाता है या नहीं, बट आपको है जो ये ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए रानी सती का मेला है जो एकमात्र झुंझुनू में लगता है। अच्छा दोस्तों अगला प्रश्न है, परबतसर पशु मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? जैसे अजमेर, जोधपुर, नागौर, जैसलमेर। दोस्तों इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए लेकर आया हूं आज, है ना। बिल्कुल आपका नागौर हो जाएगा सही आंसर, बिल्कुल है जो नागौर सही उत्तर है। परबतसर पशु मेला राजस्थान के किस जिले में लगता है? नागौर में लगता है। दोस्तों इसके अलावा भी नागौर में दो और जो पशु मेले लगते हैं, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं, पुष्कर मेला की तिथि को संपन्न होता है। पुष्कर मेला किस तिथि को संपन्न होता है यहां पर यह बताना आपको, सभी बताएंगे। कार्तिक पूर्णिमा को, ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को, या फिर वैशाख कृष्ण द्वितीया को, या आषाढ़ शुक्ल पंचमी को। तो बिल्कुल आपका राइट आंसर होगा कार्तिक पूर्णिमा को पुष्कर मेले की जो है तिथि संपन्न होती है। संपन्न तिथि जो है पुष्कर मेले की कार्तिक पूर्णिमा है, ठीक है। और अगला प्रश्न है दोस्तों, गोगा मेड़ी पशु मेला कहां भरता है? लीजिए गोगा मेड़ी पशु मेला देखिए, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर या इनमें से कोई नहीं। सभी जवाब देंगे और बिल्कुल हनुमानगढ़ आपका बी ऑप्शन राइट उत्तर हो जाएगा। तो गोगा मेड़ी पशु मेला है जो कहां भरता है? हनुमानगढ़ में भरता है। अच्छा अगले प्रश्न को देखेंगे, जौहर मेला कहां पर भरता है? लीजिए जयपुर में, चित्तौड़गढ़ में, जैसलमेर में या इनमें से कोई नहीं। जौहर मेला भरा जाता है, जौहर जो जौहर किया जाता था जो, लेकिन ये मेला भरा जाता है दोस्तों, ठीक है। ये जौहर किससे संबंधित है? दुर्गों से, युद्धों से संबंधित है, साकों से संबंधित है ना। चलिए तो यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, चित्तौड़गढ़ में जौहर मेला प्रसिद्ध है, यहाँ पर भरा जाता है। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह आता है कि प्रसिद्ध शीतला माता मेला भरता है। प्रसिद्ध शीतला माता मेला है जो भरता है, देखिए नोखा में, मेड़ता में, तिलवाड़ा में या साकसू में। शीतला माता का मेला बिल्कुल आसान सा प्रश्न है और बिल्कुल डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा, साकसू जो कि कहां पर है? जयपुर में है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे, श्री तेजाजी पशु मेला का स्थान कौन सा है? तेजाजी पशु मेला का स्थान बताना है, मेड़ता, गोगा मेड़ी, परबतसर या तिलवाड़ा। ये सभी है जो अलग अलग है, लेकिन यहाँ पर आपका राइट आंसर कौन सा होगा? हो जाएगा बिल्कुल डी ऑप्शन हो जाएगा परबतसर, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे और ये प्रश्न आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये कि पर्यावरण संरक्षण के लिए अपनी जान देने वाली अमृता देवी की स्मृति में खेजड़ली शहीद मेला कब मनाया जाता है, कब भरा जाता है? जो कि जोधपुर में भरा जाता है खेजड़ली स्थान पर। तो दोस्तों देखिए भाद्रपद शुक्ला अष्टमी को, या फिर भाद्रपद शुक्ला दशमी को, कार्तिक शुक्ला दशमी को, या आषाढ़ शुक्ला दशमी को, या भाद्रपद शुक्ला दशमी को।
बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा डी ऑप्शन, भाद्रपद शुक्ला दशमी है जो डी ऑप्शन बिल्कुल राइट होगा, जो कि खेजड़ली शहीद मेला है जो भरा जाता है। अच्छा अगले प्रश्न को देखें तो ये आता है 91, सभी जवाब देंगे। प्रसिद्ध आदिवासी मेला बेणेश्वर किस जिले में भरा जाता है? किस जिले में आयोजित होता है आदिवासी मेला, जो कि आदिवासियों का मेला भी कहा जाता है, कुंभ भी कहा जाता है, जैसे बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर या जैसलमेर। राइट आंसर आपका कौन सा होगा? बिल्कुल डूंगरपुर हो जाएगा, बी ऑप्शन है ना, सभी का सही उत्तर है डूंगरपुर। बेणेश्वर धाम किन तीन नदियों के संगम पर स्थित है? दोस्तों यहाँ पर सभी जवाब देंगे। और बेणेश्वर धाम किन तीन नदियों के संगम पर स्थित है? देखिए तो अपन ने परसों ही पढ़ा था, सोम माही पार्वती, माई सोम को माही कोठारी पार्वती, सोम जाखम पार्वती या सोम माही जाखम। तो बिल्कुल है जो आपका डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, माही सोम जाखम। ठीक है, सोम जा बिल्कुल सही है, ठीक है ना। चलिए या फिर आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं, सोजा माँ, सोजा माँ है ना, सोजा माँ, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है, तेजा दशमी को वीर तेजाजी का मेला लगता है, तेजा दशमी आती कब है? लीजिए श्रावण शुक्ला दशमी को आ, या भाद्रपद शुक्ला दशमी को या कार्तिक कृष्णा दशमी को या आश्विन शुक्ला दशमी को। और राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? बिल्कुल भाद्रपद शुक्ला दशमी को। तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, भाद्रपद शुक्ला दशमी को है जो सही उत्तर होगा, जो कि तेजा जी तेजा दशमी उससे उस दिन को कहा जाता है। दोस्तों ये आंसर आपको है ना ये साथ में मिल रहे हैं और ये जो आंसर पहले ही टाइप करके रखे तो दोस्तों आपको ये क्विज जल्दी ही मिलने वाली है अब है ना, तो आप जरूर है जो अपडेट रहा करें टेलीग्राम चैनल पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और दोस्तों आप सुबह शाम 9 बजे अवश्य लाइव आया करें ताकि ये जो अपने अपन बीएसटीसी पीटीटी और भी जो भी वैकेंसीज है उस सभी का है जो अपना RAJASTHAN GK का सिलेबस कंप्लीट कर पाएंगे। बाबू महाराज का मेला किस जिले में भरता है? लो जी बाबू महाराज का मेला बिल्कुल करौली, धौलपुर, सवाईमाधोपुर या जैसलमेर। तो राइट आंसर बिल्कुल दोस्तों धौलपुर होगा आपका, जिन्होंने भी है ना बी ऑप्शन चुना है बिल्कुल राइट होगा यहाँ पर बी ऑप्शन, धौलपुर में बाबू महाराज का मेला भरा जाता है। अच्छा दोस्तों अगला प्रश्न है, सभी जवाब देंगे। आय की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा पशु मेला कौन सा है? तो राइट आंसर कौन सा होगा यहाँ पर? देखिए सांद चंद्रसेन पशु मेला या गोमती सागर पशु मेला या श्री तेजाजी पशु मेला या रामदेव जी पशु मेला। तो आय की दृष्टि से सी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा, श्री तेजाजी पशु मेला आपका सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान के किस जिले में राज्य सरकार, देखिए अगला प्रश्न ये ना, राज्य के किस जिले में राज्य सरकार सर, सरकार सर्वाधिक पशु मेलों का आयोजन करती है? ये अभी अपन ने क्लियर किया, जैसे कि नागौर, हनुमानगढ़, बीकानेर या गंगानगर, सभी को पता होना चाहिए और ए ऑप्शन सभी का सही आंसर भी होना चाहिए। यहाँ पर नागौर है जो सही उत्तर हो जाएगा।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और अगला प्रश्न है 97, महाशिवरात्रि पशु मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? जैसे भरतपुर, करौली, धौलपुर या सवाई माधोपुर। महाशिवरात्रि पशु मेला कहाँ पर आयोजित किया जाता है? सभी जवाब देंगे। बिल्कुल आपका बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, करौली हो जाएगा सही उत्तर, है ना। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और ये आपको इसमें से देखिए ये चारों जो है ना ये एक ही संभाग के जिले है, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान रखना है, ठीक है। महाशिवरात्रि मेला करौली में लगता है, ठीक है। चलिए 98 सभी जवाब देंगे। नोहर तहसील में कौन सा प्रसिद्ध मेला भरता है? नोहर तहसील में कौन सा प्रसिद्ध मेला भरता है? और सभी जवाब देंगे गोगा जी का मेला, शीतला माता का मेला, केला देवी का मेला या श्रीनाथ जी का मेला। और सभी का सही आंसर बिल्कुल ए ऑप्शन हो जाएगा, गोगा जी का मेला सही उत्तर है आपका, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को देखेंगे और अगला प्रश्न है लोटिया मेले, लोटिया मेले के नाम से कौन सा मेला जाना जाता है? जैसे दशहरा मेला, तीज का मेला, गणगौर का मेला या इनमें से कोई नहीं। तो लोटिया मेले के नाम से जो जाना जाता है वो जाना जाता है सी ऑप्शन, गणगौर का मेला आपका सी उत्तर सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं और लास्ट प्रश्न इस क्विज का, गुरुद्वारा, गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ जो है ये विशाल मेले का आयोजन है जो होता है, कब होता है ये बताना, आप सभी बताएंगे। गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ मेला जो है विशाल मेला, इसका आयोजन कब होता है? देखिए श्रावण पूर्णिमा को, श्रावण अमावस्या को, भाद्रपद पूर्णिमा को या भाद्रपद अमावस्या को। तो साथियों यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा श्रावण अमावस्या को, ठीक है। तो ये अवश्य ध्यान रखें, श्रावण अमावस्या को है जो गुरुद्वारा बुड्ढा जोड़ विशाल मेले का आयोजन होता है। तो दोस्तों कल के प्रश्न को अपन देख लेते हैं, उसके बाद अपन इस क्विज के बारे में भी बात करते हैं। कल जो आपके लिए एक प्रश्न था कि धारी संस्कार जो है ये किस जनजाति में जो प्रचलित है, धारी संस्कार सभी को पता है होगा, वैसे सभी ने जवाब दिया था बिल्कुल, लगभग है जो कल 40 कमेंट आए थे, धारी संस्कार जो है सहरिया का बताया था, 40 जनों ने सहरिया का बताया था। तो साथियों सहरिया जनजाति बिल्कुल राइट है, धारी संस्कार जो है सहरिया जनजाति में है, बिल्कुल ये पुनर्जन्म पर विश्वास करते हैं, उस पर है जो ये संस्कार है। और दोस्तों जो टॉप 5 जिन्होंने फटाफट से 5 जनों ने जो आंसर दिया था उनका मैं नाम संबोधित कर रहा हूं, ठीक है। सिस्टर साक्षी खंडेलवाल, कोमल कंवर, ठीक है, 1 2 और 3 नंबर तक है रामजस भैया जी, ठीक है। तो आप तीनों में से देखिए फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रहे। उसके बाद आलिशा शर्मा सिस्टर और विनोद बाला भैया जी, तो आप 5 में से देखिए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फाइव, मतलब फोर्थ और फाइव, पांचों का मैंने बताया है। तो दोस्तों कल अपन फिर, और आज आपके लिए जो प्रश्न दे रहा हूं कल आपको फिर से बताना है। और प्रश्न है ये कि लच्छी राम, क्या प्रश्न है, लच्छी राम जी किस ख्याल के प्रवर्तक है? सभी बताएंगे लच्छी राम जी किस ख्याल के प्रवर्तक है, सभी लिखे हैं, देखते हैं कितने जने हैं जो आज सही जवाब दे पाते हैं।
दोस्तों ये भी कला संस्कृति का आपका है जो टॉपिक से ही लिया गया, ख्याल से संबंधित है जो प्रश्न है ना, तो सभी जवाब देंगे और देखते हैं कौन फटाफट से जवाब देते हैं और देखते हैं कल फिर है जो अपन संबोधित करेंगे। बिल्कुल दोस्तों, तो आज की क्विज है जो आप सभी को कैसी लगी? दोस्तों आज 100 प्रश्न पढ़े अपन ने और सभी बताएंगे कि कितने प्रश्न राइट हुए। आप कमेंट सेक्शन में बाहर आके भी बता सकते हैं और यहाँ पर भी जरूर बताएं कितने प्रश्न हैं जो आपके सही हुए हैं। और दोस्तों आप अवश्य बताएं कि इस प्रकार की क्विज 100-100 प्रश्नों की क्विज हमने हमें पढ़नी चाहिए और भी है जो पढ़नी चाहिए या नहीं। तो दोस्तों आपके लिए मैं और भी प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूं, जैसे कि आ, भौगोलिक विस्तार, भूगोल पर भी एक क्विज लेके आ जाऊं आपके लिए 100 प्रश्नों की। तो दोस्तों आप यदि कहेंगे तो अवश्य लेकर आऊंगा। और सुबह सभी है जो लाइव जरूर आए, 9 बजे सुबह है ना, सुबह 9 बजे थ्योरी की क्लास रहेगी RAJASTHAN GK की। तो दोस्तों आप सभी है जो अवश्य अपडेट रहा करें। तो आप सभी का बहुत बहुत प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बने रहे RAJASTHAN CLASSES के साथ और पढ़ते रहिए RAJASTHAN CLASSES के साथ। धन्यवाद।